दोस्तों, आज मैं आपको दुल्हन ने चुराया दूल्हा कहानी सुना रही हूँ। आज दिव्या बहुत परेशान थी। उसके पिता ने ये कह दिया था, अगर उसने आज शादी नहीं की तो वो उसको घर से निकाल देंगे। दिव्या की बहन कीर्ति और माँ बिमलेश ने उसे अच्छे से तैयार किया। तभी नीचे से उसके पिता जगमोहन की तेज आवाज़ आई, अरे भाई, और कितना समय लगाओगी? अरे दिव्या को तैयार कर दिया या नहीं? तभी बिमलेश कहती है, अरे कीर्ति, जल्दी जल्दी दिव्या को तैयार कर, देख तेरे पिताजी चिल्ला रहे हैं। कीर्ति, माँ, पिताजी को क्या हो गया है? वो तो दिव्या के पीछे ही पड़ गए। अरे दिव्या बोल नहीं सकती, पर ये क्या उसके साथ जो कर रहे हैं, क्या वो सही है? अब ऐसा भी क्या है माँ, अब दिव्या को अपनी शादी के लिए दूल्हा चुराना होगा? माँ, उन्हें आप समझाती क्यों नहीं हो? आपको उनको रोकना चाहिए ये सब करने से। बिमलेश, अरे नहीं नहीं कीर्ति बेटा, अगर मैंने उन्हें मना किया तो उन्हें ऐसा करने से रोका तो वो दिव्या को घर से निकाल देंगे, और अगर सच में कहीं मेरी बच्ची को घर से निकाल दिया तो वो बेचारी कहाँ जाएगी? इससे अच्छा यही होगा कि वो किस लड़के से शादी कर ले और अपने ससुराल चली जाए बस। पर मेरी बच्ची की किस्मत में क्या लिखा है ये कोई नहीं जान सकता। दिव्या, चल मेरी बच्ची, चल, तेरे पिताजी बुला रहे हैं, चल नीचे चल। उन्होंने दिव्या को बिल्कुल दुल्हन की तरह कर तैयार किया था। फिर दिव्या अपनी माँ से मिलकर बहुत रोई। दिव्या बचपन से ही गूँगी थी, वो बोल नहीं सकती थी। बस इसी कारण उसका कहीं भी रिश्ता नहीं हो रहा था। सभी लोग रिश्ता ठुकरा के चले जाते थे जब उन्हें ये पता चलता कि लड़की बोल ही नहीं सकती। पर आज दिव्या की शादी सबको हैरान करने वाली थी, क्योंकि दिव्या के लिए एक दूल्हा चुराया जाने वाला था। जगमोहन को पता चला था कि एक बारात गांव में आने वाली है, दूल्हा शहर से था। बस फिर उन्होंने अपना दिमाग चलाया, दिव्या को दुल्हन की तरह तैयार करवाकर उसे लेके वहां पहुंच गए जहां दूल्हा तैयार हो रहा था। जगमोहन के साथ उसका बेटा भी था। उन दोनों ने अपने हाथों में राइफलें पकड़ रखी थी। तभी दिव्या ने लंबा सा घूंघट किया और दूल्हे के पास पहुंची और उसने अपने मुंह से बाहर की तरफ इशारा किया। दूल्हा कहता, अरे अरे अरे, आप कौन हो और ये क्या बाहर की तरफ इशारा कर रही हो? तुम कुछ कहना चाह रही हो तो बोलो। पर फिर दिव्या ने बाहर की तरफ फिर से इशारा किया। दूल्हा कुछ समझा ही नहीं। दूल्हा, अरे आप ये बार बार बाहर की तरफ क्या इशारा कर रही हो? अरे आपको तो मंडप में होना चाहिए था।
उसने उसे अपनी दुल्हन समझा था। आप यहाँ पर कैसे आ गई हो और बाहर कौन है? अच्छा चलो मैं जाकर देखता हूँ, शायद बाहर ही कोई हो। पर आप बोल क्यों नहीं रही हो? फिर जैसे ही दूल्हा दूसरे दरवाजे से बाहर आया तो वहाँ पर पहले से ही दिव्या के पिता और भाई खड़े थे। उन्होंने तभी दूल्हे को पकड़ लिया और उसे रुमाल में कुछ सुंघाकर बेहोश कर दिया। दिव्या बहुत डरी हुई थी। वो फिर वो दोनों दिव्या और उस बेहोश दूल्हे को गाड़ी में बिठाकर जंगल के बाहर ले गए, जहाँ पर पहले से ही पंडित जी मौजूद थे और शादी की सारी तैयारियाँ वहाँ पहले से ही कर रखी थी। फिर दिव्या के पिता और भाई ने बेहोश दूल्हे से दिव्या की शादी करवा दी। अब दूल्हा धीरे धीरे बेहोशी के खुमार से निकल रहा था। अब तो उसे कुछ कुछ होश आ रहा था। तब तक वहाँ पर दूल्हे के रिश्तेदार और जिससे उसकी शादी होने वाली थी वो सब लोग वहाँ पहुँच चुके थे। अब दूल्हे को पूरी तरह होश आ गया। उस दूल्हे का नाम गौरव था। उसकी बस माँ थी। उसके पिताजी बचपन में ही चल बसे थे। वो भी, उसकी माँ भी पैरालाइज थी और व्हील चेयर पर ही बैठी रहती थी। उनका नाम माला था। माला कहती है, अरे कौन है आप लोग और आप लोगों ने मेरे बेटे को बेहोश क्यों किया था और इसको यहाँ पर क्यों लाए हो? छोड़ो आप मेरे बेटे को, छोड़ दो। तभी जगमोहन कहते हैं, अरे देखिए बहन जी, अब तो हम आपके बेटे को छोड़ ही रहे हैं, अब तो हमारा काम हो ही गया और साथ में ये देखिए उसकी पत्नी भी है, उसको भी साथ ही भेज रहे हैं। चलो दिव्या, अपनी सास को पैर छूकर उनका आशीर्वाद लो। दूल्हा, नहीं नहीं, ये ठीक नहीं है, मैं इस शादी को नहीं मानता। नहीं नहीं, ये शादी ज़बरदस्ती कराई गई है, ये धोखा है, मैं बेहोश था जब मेरी शादी इन्होंने इस लड़की से कराई। तभी उसका होने वाला ससुर जो कि वहीं पर आ गए थे, वो बोलते हैं, अरे गौरव बेटे, अब तो तुम्हारी शादी जगमोहन जी की बेटी दिव्या से हो गई। बेटा अब कुछ नहीं हो सकता, अब हम तो अपनी बेटी की शादी तुमसे कर ही नहीं सकते। अरे हम जगमोहन जी से दुश्मनी मोल ले ही नहीं सकते। अरे इनकी आसपास के गांव में बड़ी इज्जत और बड़ा रुतबा है। अब तो हम वापस अपने घर जा रहे हैं और अच्छा यही होगा कि तुम भी अपने घर चले जाओ या इनके यहाँ रहो, अपने रिश्तेदारों को या अपनी माँ को लेकर अपने घर चले जाओ। अब तो हमें माफ़ी करो भैया, हम तो जा रहे हैं। ये कह के लड़की वाले सभी अपने घर चले गए। अब गौरव मजबूर था, वो कुछ कर ही नहीं पा रहा था। उसे दिव्या को लेकर अपने घर वापस जाना ही पड़ा। पर गौरव को ये बात अभी तक पता ही नहीं चली थी कि दिव्या बोल नहीं सकती।
अब उनके धीरे धीरे सारे रिश्तेदार भी अपने घर चले गए। अब गौरव का गुस्सा फूट पड़ा दिव्या पर। गौरव, अरे अब तो देखो कितनी सीधी सादी बन रही हो, वहाँ पर गांव में बड़े इशारे कर रही थी और मुझे पागल बना दिया। पता ही नहीं क्यों मैं तुम्हारे झांसे में आ गया उस दिन। अगर उसी दिन मैं तुम्हें समझ जाता तो आज मुझे ये दिन नहीं देखना पड़ता। अब तुम बिल्कुल सच सच बताओ, तुम कौन हो और तुम लोगों ने ऐसे ज़बरदस्ती मेरी शादी क्यों कराई? तुम सब आसानी से बताओगे या मैं पुलिस को बुला के उनके सामने पूछूं? तभी दिव्या डर गई, वो रोने लगी। तभी उसको एक पास में एक कॉपी पेन दिखाई दिया। तब वो कॉपी पेन पे कुछ लिखने लगी। उसकी आंखों से लगातार आंसू बहे जा रहे थे। गौरव, अरे अरे मैं क्या पूछ रहा हूँ और तुम क्या लिखने लगी? दिखाओ तो जरा क्या लिख रही हो। फिर गौरव ने वो पेपर उठा के पढ़ा जिस पे लिखा था, मैं बोल नहीं सकती, मैं बचपन से ही गूंगी हूँ, इसी कारण कोई भी मेरे से शादी नहीं कर रहा था। मेरे पिताजी ने मुझे ये पहले ही कहा था कि इस बार भी मेरी शादी नहीं होती है तो वो मुझे घर से बाहर कर देंगे। मैं सब ये करना नहीं चाहती थी, पर मुझे मजबूर होकर करना पड़ा। ऐसे तो मैं शादी ही नहीं करना चाह रही थी। इसके बाद दिव्या खूब रोने लगी। अब तो गौरव भी ये जान चुका था कि उसकी शादी तो हो ही गई, अब वो चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता। अब दिव्या ही गौरव की पत्नी थी। आस पड़ोस और सभी रिश्तेदार ये जान गए थे। अगली सुबह गौरव अपने ऑफिस चला गया और फिर दिव्या ने घर का सारा काम किया, झाड़ू पोछा लगाया, बर्तन साफ किए, सबको नाश्ता बना कर दिया और अपनी सास का बहुत ख्याल रखा। पहले जब गौरव ऑफिस जाता था तो उसे घर पर अपनी माँ की चिंता लगी रहती थी। वो बार बार अपनी माँ को फ़ोन करता था क्योंकि उसकी माँ घर में अकेली रह जाती थी और वैसे ही वे व्हील चेयर पे थी। अब दिव्या के आने के बाद से उसको ये चिंता नहीं होती क्योंकि सुबह से लेकर शाम तक वो अपने घर का काम और अपनी सासू माँ की देखभाल ही करती थी। एक दिन दिव्या की सास बोलती है, अरे दिव्या बहू, तुम्हें जैसा सोचा था तुम वैसी बिल्कुल भी नहीं हो। अरे तुम तो बहुत समझदार और संस्कारी हो। हाँ ये बात अलग है कि तुम्हारी शादी बेहद गलत तरीके से हुई और तुमने अपने पिता और भाई के डर के कारण ये सब किया था ना, पर बहू तुम हमारे लिए बेहद ही भाग्यवान बन के आई हो। ऐसे ही दिन बीतते रहे। एक दिन दिव्या की सास की तबीयत अचानक से बहुत ख़राब हो गई तो दिव्या बिना देर किए उनको ऑटो में बिठाकर पास के डॉक्टर के यहाँ ले गई। वहाँ सारे टेस्ट वगैरह हुए, डॉक्टर ने चेकअप करा। ये करते करते शाम हो गई। शाम को जब गौरव घर आया तो उसने देखा उसके घर पर ताला लगा हुआ है। उसने पड़ोस में पूछा तो उन्होंने बताया, अरे बेटा गौरव, तुम्हारे माँ की तबीयत खराब हो गई थी, तुम्हारी पत्नी उन्हें डॉक्टर के लेके गई है।
ये सुनकर गौरव भी अस्पताल में भागा भागा गया। हॉस्पिटल में आकर गौरव डॉक्टर से पूछता है, डॉक्टर साहब कैसी है मेरी माँ, उनकी तबीयत कैसी है, वो ठीक तो है ना? देखिए, डॉक्टर कहते हैं, देखिए उनका शुगर और बीपी हाई हो गया था, अभी तो मैंने उन्हें इंजेक्शन दे दिया है, पर अब उनकी हालत ठीक है, वैसे डरने वाली कोई बात नहीं है अब। ये तो अच्छा हुआ कि आपकी वाइफ इन्हें समय पर अस्पताल ले आई, वरना कुछ भी हो सकता था। फिर गौरव दिव्या की तरफ देखता है तो उसे उसकी आंखों में अपने और माँ के लिए प्यार और सम्मान दिखता है। गौरव की माँ कहती है, देखो बेटा, दिव्या दिल की बेहद सच्ची और साफ बच्ची है, अब तो हमें उसे पूरी तरह अपना लेना चाहिए। जो हुआ उसे भूल जा बेटा, और बेटा जो भी हुआ था ना, वो उसके पिता और उसके भाई ने उससे ज़बरदस्ती कराया था, इसमें उसकी कोई गलती ही नहीं थी। पर ये ये तो कितनी अच्छी और समझदार है, वो मुझे आज पता चला। बेटा अब तू भी इसे स्वीकार कर ले। गौरव ने दिव्या की तरफ देखा तो उसकी आंखों में आंसू थे। भले ही वो कुछ बोल ना पाती, पर वो अपने मन से अपनी खुशी और परेशानी सब जाहिर करती थी। अब गौरव ने दिव्या को स्वीकार कर लिया, सब कुछ भुला के, और अब वे खुशी-खुशी रहने लगे। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.